फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Raghav sir dot com में। आज हम विज्ञान विषय के अध्याय दो, अम्ल, क्षारक एवं लवण के महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर दी गई हिंट के माध्यम से आपके पूरे अध्याय का रिवीजन हो जाएगा और साथ ही साथ आपकी प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारियाँ भी हो जाएंगी। चलिए हम शुरुआत करते हैं इस अध्याय के पहले बहुविकल्प प्रश्न की। निम्न में से कौन संश्लेषित अम्ल क्षार सूचक है? तो हम पहले ये पता करें कि ये सूचक क्या होते हैं। इसके लिए यहाँ पर एक हिंट हमारे सामने आ रही है जो हमें बताएगी कि सूचक क्या होते हैं। अम्ल तथा क्षारकों का पता लगाने के लिए जिन पदार्थों का उपयोग किया जाता है उन्हें सूचक कहते हैं। ये रंग तथा गंध परिवर्तन द्वारा अम्ल व क्षारक की पहचान कराते हैं। इनमें से कुछ प्रकृति से प्राप्त होते हैं जिन्हें प्राकृतिक सूचक तथा कुछ प्रयोगशाला में बनाए जाते हैं जिन्हें संश्लेषित सूचक कहते हैं। अर्थात सूचक वे पदार्थ हैं जो या तो रंग बदलते हैं या अपनी गंध बदलते हैं और अम्ल और क्षार की पहचान हमें करा देते हैं। जैसे लिटमस पत्र है, यह अम्ल के साथ नीले से लाल हो जाता है और क्षार के साथ लाल से नीला हो जाता है। तो ये रंग परिवर्तन के द्वारा हमें अम्ल और क्षार की पहचान कराता है। तो यहाँ हमारे पास चार विकल्प हैं। इसमें देखिए ऊपर के जो दो विकल्प हैं मैथिल ऑरेंज और फिनोफ्थलीन, ये दोनों ही रसायन हैं और इन दोनों को ही प्रयोगशाला में बनाया जाता है। इसका मतलब हमारा सही उत्तर है ए एवं बी। यहाँ पर संश्लेषित अम्ल क्षार सूचक हैं, जबकि लिटमस पत्र और हल्दी ये हमें प्रकृति से मिलते हैं, ये प्राकृतिक सूचक हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं हम। निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल क्षार सूचक दृष्टिबाधित छात्र के लिए उपयुक्त होगा? दृष्टिबाधित छात्र अर्थात वे छात्र जो देख नहीं सकते। चलिए समझते हैं इनके लिए कौन सा सूचक है। दृष्टिबाधित छात्रों द्वारा अम्ल व क्षार की पहचान करने के लिए ऐसे पदार्थ प्रयोग में लाए जाते हैं जिनकी गंध अम्लीय या क्षारीय माध्यम में भिन्न हो जाती है। इन्हें गंधीय सूचक कहते हैं, जैसे लौंग का तेल एवं प्याज का रस। तो गंधीय सूचक रंग परिवर्तन नहीं करते, बल्कि ये अम्ल या क्षार के साथ अपनी गंध बदल देते हैं। जैसे लौंग का तेल और प्याज का रस, अगर इनमें हम अम्ल की बूंदें डालें तो इनकी गंध में परिवर्तन नहीं होता, लेकिन अगर लौंग के तेल या प्याज के रस में हम क्षारक की कुछ बूंदें डाल दें तो इनकी गंध गायब हो जाती है। तो जो बच्चे देख नहीं सकते वो सूंघ कर अम्ल और क्षारक की पहचान कर सकते हैं। विलयन डाला, गंध नहीं गई, गंध आ रही है, इसका मतलब है वह विलयन अम्ल है। और अगर गंध चली गई है तो समझ जाइए कि वह विलयन क्षार है। तो यहाँ पर हमारे ऑप्शन में हम देखें, यहाँ पर लिटमस पत्र, हल्दी और पिटूनिया की पत्तियां ये रंग परिवर्तन करती हैं, लेकिन वनीला एसेंस ये बाजारों में उपलब्ध है, शीशियों में आता है, इनका उपयोग अक्सर घरों में केक तथा अन्य पदार्थों को बनाने में किया जाता है। तो वनीला एसेंस भी क्षारक के साथ क्रिया कर अपनी गंध खो देता है, जिससे दृष्टिहीन छात्र अम्ल क्षार की पहचान कर सकते हैं। तो हमारा सही उत्तर है गंधीय सूचक वनीला एसेंस। चलिए हम हमारे तीसरे बहुविकल्प प्रश्न की ओर पहुँच रहे हैं। अम्लों के लिए कौन सा कथन सत्य है? चार बातें दी गई हैं, हमें बताना है कि इन चारों में से अम्ल के लिए सत्य कथन कौन सा है। तो पहले हम अम्ल की सारी विशेषताएँ हम यहाँ हम पढ़ लेते हैं। अम्ल प्राकृतिक रूप से खट्टे फलों में पाए जाते हैं, अर्थात अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं। ये नीले लिटमस पत्र का रंग बदल देते हैं, अर्थात ये नीले लिटमस पत्र को लाल कर देते हैं। ये प्राकृतिक सूचक जैसे हल्दी से क्रिया नहीं करते तथा गंधीय सूचकों की गंध अम्लीय माध्यमों में अपवर्तित रहती है, जबकि क्षारक के गुण इसके विपरीत होते हैं। तो हमने हमने यहाँ पर अम्ल के गुण देख लिए कि अम्ल स्वाद में खट्टा होता है, नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है, अम्ल हल्दी से क्रिया नहीं करता, अम्ल गंधीय सूचकों की गंध परिवर्तित नहीं कर पाता। अब देख लें इनमें से यहाँ कौन सा गुण बताया गया है, वो सत्य कथन होगा। तो यहाँ पर आप सी नंबर का ऑप्शन देखिए, खट्टा स्वाद नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। तो हमारा अम्ल से संबंधित सत्य वचन हो गया कि अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं और ये नीले लिटमस पत्र को लाल कर देते हैं। अगला प्रश्न आ रहा है हमारे सामने, निम्नलिखित में से कौन हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के तनु अम्लीय विलयन में उपस्थित है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का सूत्र आप जानते हैं HCl होता है। अम्लीय विलयन अर्थात हमने इसको जल में घोल दिया है तो इसका अम्लीय विलयन तैयार हो जाएगा। पर हमें बताना है कि उस विलयन में कौन कौन से आयन मौजूद होंगे। अभी हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, हम यहाँ पर दी गई हिंट को पढ़ेंगे, हमें अपने आप उत्तर समझ में आ जाएगा। जब किसी अम्ल को जल में घोला जाता है तो वह अपने आयनों में विभक्त हो जाता है, जिसमें से एक आयन हमेशा हाइड्रोजन आयन एच धन आयन होता है, परंतु एच धन आयन पानी में कभी भी स्वतंत्र रूप में नहीं रहता, बल्कि यह जल के अणुओं के साथ मिलकर हाइड्रोनियम आयन H3O positive बना लेता है। तो इस प्रकार एक बात क्लियर हो गई कि जब भी अम्ल को पानी में घोला जाएगा यह अपने आयनों में टूट जाएगा, जिसमें से एक आयन हमेशा एच धन आयन होगा। ये एच धन आयन H2O अणुओं से क्रिया करके H3O positive में बदल जाएगा। तो इस प्रकार विलयन में कौन-कौन से आयन होंगे, एक तो H3O positive होगा और दूसरा कौन सा होगा, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में HCl होता है, Cl अलग हुआ है तो वो क्लोराइड आयन होगा। तो इस प्रकार हमारा उत्तर हमें मिल गया। चलिए हम अगले बहुविकल्प प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच हमारे सामने आ रहा है, निम्न में कौन प्रकृति से अम्लीय है? यहाँ पर चार पदार्थ दिए गए हैं, हमें बताना है कि इनमें से किस पदार्थ की प्रकृति अम्लीय है। एक जरा सी हिंट देख लेते हैं, वैसे तो आपको आंसर पता चल गया होगा। हिंट कह रही है अम्लीय वे पदार्थ होते हैं जो स्वाद में खट्टे होते हैं, जिनका पीएच सात से कम होता है, जो नीले लिटमस पत्र को लाल कर देते हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पर लाइम जूस हमने पिया है, नींबू का रस स्वाद में खट्टा होता है, इसका पीएच भी सात से कम होता है, लगभग तीन, और अगर हम नीले लिटमस पत्र पर नींबू की कुछ बूंदें डाल दें तो लिटमस पत्र लाल हो जाएगा। जबकि मानव रक्त सात दशमलव आठ पीएच, चूने का पानी, ये भी क्षारीय होता है। प्रति अम्ल, यहाँ इसे अम्ल न समझें, ये प्रति अम्ल है, अर्थात अम्ल का विरोधी, अम्ल को उदासीन करने वाला। तो प्रति अम्ल, एंटासिड, अम्ल को उदासीन करने वाला, अर्थात क्षार। तो इनमें से अम्लीय प्रकृति हुई केवल लाइम जूस की। चलिए छठा प्रश्न, निम्नलिखित में कौन क्षारक नहीं है? अब इनमें से हमें पहचानना है कि कौन क्षारक नहीं है। सामान्यतः हम ये जानते हैं कि जिस यौगिक में OH समूह होता है वो क्षारक होता है। अब यहाँ तो चारों ही यौगिक में OH समूह जुड़ा हुआ है, अब हम कैसे पता लगाएँ कि इसमें से कौन क्षारक नहीं है? चलिए हमारी हिंट हमको सब समझा देगी। अम्ल विलयन जल में हाइड्रोजन आयन तथा क्षारक विलयन में हाइड्रोक्सिल आयन उत्पन्न करते हैं। अम्ल को पानी में घोलोगे H धन आयन निकलेगा, क्षारक को पानी में घोलोगे OH ऋण आयन निकलेगा, पहली बात। दूसरा है उत्पन्न करते हैं जिनसे इनके, जिससे इनके जलीय विलयन में विद्युत धारा का प्रवाह होता है। बिल्कुल सही बात है, जब आयन बन जाएँगे तो उसमें से विद्युत धारा बहेगी। उपरोक्त दोनों क्रियाएँ ग्लूकोज एवं अल्कोहल द्वारा नहीं होती, इसलिए ग्लूकोज और अल्कोहल अम्ल और क्षारक की श्रेणी में नहीं आते। तो यहाँ देखें चारों ऑप्शन हमारे, यहाँ पर ऊपर के जो तीन ऑप्शन हैं NaOH, KOH, NH4OH, ये क्षार हैं। अगर इन्हें पानी में घोलोगे तो OH ऋण आयन बनेगा, साथ ही साथ इनके जलीय विलयन में से विद्युत धारा प्रवाहित होगी। लेकिन जो सबसे नीचे दे रखा है C2H5OH, ये इसको पानी में घोलोगे तो OH ऋण आयन नहीं बनेगा और इसके जलीय विलयन में से विद्युत धारा भी प्रवाहित नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि यह सॉरी क्षारक नहीं बल्कि यह क्या है, एक अल्कोहल है। C2H5OH को हम एथिल अल्कोहल या एथेनॉल कहते हैं। ये सामान्यतः शराब है। इसमें OH समूह जो है वो इसका क्रियात्मक समूह है, अल्कोहल का क्रियात्मक समूह, अर्थात अल्कोहल भले ही उनमें क्रियात्मक समूह OH होता है, वो क्षारक नहीं होते, क्योंकि ना तो वो OH ऋणायन देते हैं, ना ही उनके जलीय विलयन में से विद्युत धारा बहती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला बहुविकल्प प्रश्न आ रहा है, अम्ल धातुओं से क्रिया कर कौन सी गैस उत्पन्न करते हैं जो पॉप ध्वनि से जलती है? इसे हमने पिछले अध्याय में भी पढ़ा है। अगर आपने अध्याय एक रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण वाला आ, हमारा ये वीडियो देखा होगा तो आप इस प्रश्न का उत्तर बता देंगे, नहीं तो ये लीजिए हिंट आपके सामने आ रही है। अम्ल धातुओं से क्रिया कर लवण बनाते हैं तथा मुक्त हुई हाइड्रोजन परमाणुओं का हाइड्रोजन गैस के रूप में विस्थापन करते हैं। यह एक ज्वलनशील गैस है जो मोमबत्ती की ज्वाला में पॉप ध्वनि के साथ जलती है। एक यहाँ पर छोटा सा एक, एक अलग से एक नई बात बताई गई है, क्षार धातुओं से क्रिया नहीं करते, लेकिन जस्ता अपवाद है, वो क्षारों से भी क्रिया कर लेता है। तो चलिए हम देखते हैं, हमने एक धातु ले ली जस्ता Zn, उसकी अम्ल से क्रिया कराई, तो देखिए इन्होंने कहा है विस्थापन अभिक्रिया होगी, तो हो रही है विस्थापन। Zn अधिक क्रियाशील है, इसने H2 को H2SO4 में से हटा दिया। ये देखिए मैं समझाने का प्रयास करता हूं, Zn अधिक क्रियाशील है, इसने H2 को हटा दिया और खुद H2SO4 से जुड़कर ZnSO4 में बदल गया। अब जो हाइड्रोजन परमाणु यहाँ पर मुक्त होते हैं वो हाइड्रोजन गैस बना लेते हैं और बुलबुलों के रूप में परख नली या बीकर में से बाहर निकल जाते हैं। अगर हम हाइड्रोजन के जहाँ हाइड्रोजन निकल रही है वहाँ अगर जलती हुई मोमबत्ती या तीली ले जाएँगे तो वो भक भक या पॉप पॉप की ध्वनि के साथ जलती है। तो इस प्रकार हमें पता चल गया कि जब भी धातुएँ अम्ल से क्रिया करेंगी तो कौन सी गैस पैदा होगी? हाइड्रोजन, जो एक ज्वलनशील गैस है, इसलिए पॉप पॉप करके जलती है। चलिए आठवां विकल्प है हमारे सामने, दही और खट्टे पदार्थ पीतल और <clears throat> तांबे के बर्तनों में क्यों नहीं रखे जाते? ये प्राचीन काल से चला आ रही है बात। कभी भी आपको ध्यान है, दही जब भी बनाया जाता है या तो प्लास्टिक के बर्तन में या कांच के बर्तन में या पुराने समय पर चीनी या मिट्टी का जो कलश आता है उसमें सामान्यतः दही को बनाया जाता है। कभी भी उन्हें धातुओं के पात्र में नहीं रखते। क्यों नहीं रखते? क्या होता होगा? देखिए हिंट बता रही है, दही एवं खट्टे पदार्थों में अम्ल होते हैं। ये पीतल, पीतल जानते हैं आप, पीतल एक मिश्र धातु है जस्ता और तांबे की। तो जब पीतल में आप रखेंगे तो पीतल से अभिक्रिया करके जस्ते और तांबे के लवण बन जाएंगे जो विषाक्त होते हैं। जैसे ऊपर आप देख रहे हैं ना, Zn ने अम्ल से क्रिया करके Z N S O four लवण बना लिया है। तो ये ऐसे ही जब हम खट्टे पदार्थों को चाहे हम पीतल के बर्तन में रखें, तांबे के बर्तन में रखें या उन धातुओं से क्रिया करके विषाक्त लवण बना लेते हैं, जिससे हमारा दही विषैला हो जाता है और साथ ही साथ पात्र का भी क्षरण होता है, पात्र खराब होता है। तो हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा? क्यों ना, क्यों नहीं रखना चाहिए? क्योंकि दही और खट्टे पदार्थों की प्रकृति अम्लीय होती है। <clears throat> ये धातुओं से क्रिया करके विषैले लवण बनाते हैं जिन्हें हम सेवन नहीं कर सकते। चलिए अब हम जा रहे हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। हम्म, हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सोने को विलेय करने के लिए प्रयुक्त होता है? अर्थात हमें अगर सोना घोलना है तो हमें कौन सा अम्ल काम में लेना पड़ेगा? तो ध्यान दीजिए, अम्ल जो है वो धातुओं को घोल लेते हैं अपने में, बिल्कुल सही बात है। हिंट क्या कह रही है? अम्ल जैसे HCl हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, HNO3, धातुओं से क्रिया करते हैं, परंतु इनमें से किसी भी एक अम्ल में यह क्षमता नहीं होती कि वह अकेले सोने से क्रिया कर सके। अर्थात मैं अगर सोने के टुकड़े को HCl में डालूंगा नहीं घुलेगा, अकेले HNO3 के अम्ल में डालूंगा सोने का टुकड़ा नहीं घुलेगा। लेकिन या इसलिए सोने को गलाने के लिए तीन अनुपात एक में, यानी तीन भाग HCl और एक भाग HNO3 का ताजा मिश्रण तैयार किया जाता है, जिसे हम अम्लराज या एक्वारोजिया कहते हैं। तो सभी धातुएं साधारणतः अम्लों में घुल जाती हैं, लेकिन सोना किसी एक अम्ल में नहीं घुलता। इसके लिए हमें दो अम्लों का तीन अनुपात एक वाला मिश्रण तैयार करना पड़ता है, जिसे हम अम्लराज कहते हैं। और वही सोने और प्लेटिनम, ये भी याद रखिए, इन्हें प्लेटिनम और सोने को घोलने के लिए अम्लराज चाहिए। चलिए अगला प्रश्न हमारे सामने आ रहा है, धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट अम्लों से क्रिया करके बनाता है। तो पहले तो हमारे दिमाग में धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट क्या होता है ये पता होना चाहिए। तो एक तो इसका सूत्र पता होना चाहिए, NaHCO3, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, जिसे हम खाने का सोडा या मीठा सोडा भी कहते हैं। ये अम्लों, अगर इसकी हम अम्ल से क्रिया कराएं तो क्या बनेगा, क्या बनेगा? देखिए हिंट हमें सब समझा देगी।
अम्ल धातु कार्बोनेटों एवं धातु हाइड्रोजन कार्बोनेटों, और धातु कार्बोनेट और हाइड्रोजन कार्बोनेट किसमें पाए जाते हैं? संगमरमर में होते हैं, चूना पत्थर में होते हैं, खड़िया और अंडे के कवच। साथ ही साथ कपड़े धोने का सोडा एक वो कार्बोनेट है, धातु कार्बोनेट, और खाने का सोडा वो धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट है। तो ये सभी पदार्थ जब अम्ल से क्रिया करते हैं तो क्या बनता है, ध्यान दीजिए, संगत लवण बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है तथा जल उत्पन्न होता है। अम्ल इनसे क्रिया इसलिए करते हैं, अब अम्ल इनसे क्रिया क्यों कर रहे हैं? अम्ल इनसे क्रिया इसलिए करते हैं क्योंकि जितने भी कार्बोनेट और धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट होते हैं, जिनका नाम मैंने यहां लिखा हुआ है, इन सब की प्रकृति क्षारीय होती है, इसलिए ये अम्ल से क्रिया करती हैं। देखिए यहां पर समीकरण के रूप में भी आपको दिखाया गया है, <clears throat> यहां पर NaHCO3 अम्ल HCl से क्रिया कर रहा है तो संगत लवण बन रहा है, यानी सोडियम का लवण, जिसे हम सोडियम क्लोराइड या नमक कहते हैं, और कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकल रही है और H2O बन रहा है। तो हमारा सही उत्तर हो जाएगा, जब भी कोई कार्बोनेट या हाइड्रोजन कार्बोनेट अम्ल से क्रिया करेगा, लवण, जल तथा कार्बन डाइऑक्साइड बनेंगे। चलिए हमारा ग्यारहवां प्रश्न आ गया है। कोई विलयन अंडे के पिसे हुए कवच से अभिक्रिया करके एक गैस उत्पन्न करता है जो चूने के पानी को दूधिया कर देती है, इस विलयन में क्या होगा? हमने अंडे का ऊपर का कवच लिया, अंडे के ऊपर होता है ना कड़क खोल, वो ले लिया, उसको पीस लिया, दरदरा कर लिया, परख नली में ले लिया और उसमें एक विलयन डाल दिया और कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकली। उस गैस को इकट्ठा करके हमने चूने के पानी में प्रवाहित किया तो चूने का पानी दूधिया हो गया। अब हमें बताना है कि वह विलयन क्या है, अम्ल है, क्षार है, लवण है, क्या है। तो देखिए एक हिंट आ गई है हमारे सामने, अम्ल, ये बात हमने पहले भी पढ़ी। अम्ल धातु कार्बोनेटों, <clears throat> यहाँ बात हो रही है अंडे के खोल की, तो अंडे के खोल में क्या धातु कार्बोनेट होता है? जी हाँ, अंडे के खोल का मुख्य घटक है कैल्शियम कार्बोनेट, जिसे हम चूना पत्थर भी कहते हैं। कैल्शियम कार्बोनेट, ये कैल्शियम धातु का कार्बोनेट लवण हो गया। तो से क्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड गैस उत्पन्न करते हैं जो चूने के पानी को दूधिया कर देती है। अच्छा, एक महत्वपूर्ण बात मैं आपको बताने जा रहा हूं, कार्बन डाइऑक्साइड अर्थात CO2 एक अधात्विक ऑक्साइड है। कार्बन एक अधातु होता है, कार्बन ने ऑक्सीजन से क्रिया करी तो अधात्विक ऑक्साइड बन गया CO2, जिसकी प्रकृति अम्लीय होती है और यह भीगे लिटमस पत्र को, नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है। अगर परख नली में से कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकल रही है, अब आपके पास चूने का पानी नहीं है, अब आप कैसे पता करेंगे कि निकलने वाली गैस कार्बन डाइऑक्साइड है? तो आप उस निकलती हुई गैस के ऊपर भीगा हुआ, याद रखना सूखा नहीं, भीगा हुआ नीला लिटमस पत्र ले जाएं, वो लाल हो जाएगा। अगर ऐसा हो गया तो आप समझ जाना कि वो गैस कौन सी है, कार्बन डाइऑक्साइड है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड एक अधात्विक ऑक्साइड है और अधात्विक ऑक्साइडों की प्रकृति अम्लीय होती है, ये पानी में घुलकर अम्ल बनाते हैं। चलिए, तो क्या समझ में आ गया कि अगर अंडे के कवच से क्रिया हो रही है विलयन की और CO2 gas उत्पन्न हो रही है जो चूने के पानी को दूधिया कर रही है, इसका मतलब है कि वह विलयन एक अम्ल है। और यहां पर आप देखें NaCl, LiCl और KCl ये लवण है, जबकि HCl एक अम्ल है। चलिए हमारा बारहवां प्रश्न, बारहवां प्रश्न है, अम्ल और क्षार के बीच होने वाली क्रिया कहलाती है। बहुत सिंपल है, ये आप भली भांति जानते हैं, फिर भी मैं आपको एक हिंट पढ़ा देता हूँ। जब अम्ल और क्षार के जलीय विलयन को मिलाया जाता है तो वे एक दूसरे के प्रभाव को समाप्त कर देते हैं, परिणाम स्वरूप लवण तथा जल प्राप्त होता है। इसे उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं और यह एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। एक परख नली में अम्ल लो, दूसरी में क्षार लो, दोनों को एक बीकर में मिला दो, दोनों एक दूसरे के प्रभाव को समाप्त कर देंगे। फिर अगर उस विलयन में आप कोई लिटमस पत्र डालेंगे तो उसका रंग नहीं बदलेगा, क्योंकि अम्ल और क्षार ने एक दूसरे के प्रभाव को समाप्त कर दिया है। यही क्रिया उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाती है। इसमें लवण और जल बनता है। तो ये समीकरण से भी आप समझ सकते हैं और हिंट से भी उत्तर आपके सामने है, बी उदासीनीकरण। चलिए हमारा तेरहवें वस्तुनिष्ठ प्रश्न की ओर हम बढ़ रहे हैं। एक जलीय घोल लाल लिटमस के विलयन को नीला कर देता है। एक जलीय घोल है हमारे पास, पानी में घुला हुआ, उसमें हमने लाल लिटमस पत्र डाला तो वो नीला हो गया। इसका मतलब समझ में आ रही ना आपको बात कि वह जलीय घोल कैसा है, क्षारीय है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किसे अधिकता में मिलाने पर वह रंग पुनः वापस आ जाएगा। तो हमें अपने प्रश्न की एक एक लाइन को समझते हुए आगे बढ़ना है। एक बात समझ में आ गई कि जलीय घोल क्षार है, अब हमें <clears throat> लिटमस पत्र का रंग वापस बदलना है, यानी नीला हो गया ना, उसे वापस लाल करना है, तो हमें उस लिटमस पत्र पर क्या डालना पड़ेगा। <clears throat> चलिए हिंट को समझते हैं, फिर उत्तर आप खुद बता देंगे। उदासीनीकरण अभिक्रिया के अनुसार अम्ल के प्रभाव को समाप्त करने के लिए उसमें क्षारक मिलाते हैं और क्षारक के प्रभाव को समाप्त करने के लिए उसमें अम्ल को मिलाया जाता है। अब यहां देखिए, लाल लिटमस पत्र था, हमने एक विलयन डाला, विलयन ने उसको लाल से नीला कर दिया, यानी विलयन कैसा है, क्षारीय है। अब हम इसे वापस लाल करना चाहते हैं तो क्या डालना पड़ेगा? जी हाँ, हमें अम्ल डालना पड़ेगा। और अम्ल की भी देखो यहाँ लिखा हुआ अधिकता में मिलाने पर, यानी अम्ल की भी हमें अधिक मात्रा डालना पड़ेगी, क्योंकि वह अम्ल पहले इस क्षार को उदासीन करेगा। उदासीन करने के बाद फिर जो आप और अम्ल डालेंगे फिर वह अपना प्रभाव दिखाएगा और अम्ल की अधिक मात्रा से पहले क्षार उदासीन होगा और फिर पुनः लाल लिटमस पत्र नीला हो जाएगा। तो यहां पर अम्ल मिलाना है हमें। अम्ल कौन सा दे रखा है, देखिए बेकिंग पाउडर क्षार होता है, चूना क्षार होता है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड OH लगा हुआ है, क्षार है, केवल यहां पर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल HCl ही एक अम्ल है। चलिए हमारे पास अब चौदहवां क्वेश्चन आ गया। जब एक परख नली में एक अम्ल का विलयन एवं एक क्षारक का विलयन मिलाया जाता है तो क्या होता है? अभी पढ़ा था हमने, अम्ल और क्षारक का विलयन मिलाओगे तो एक दूसरे के प्रभाव को समाप्त कर देंगे, जिसे हम उदासीनीकरण कहते हैं। लेकिन इसमें होता क्या है, ये इन्होंने पूछा है कि जब उदासीनीकरण की क्रिया होती है तो क्या होता है, एक तो लवण बनता है और दूसरा ऊष्मा पैदा होती है। जब भी आप अम्ल और क्षार को मिलाएंगे किसी परख नली में या बीकर में तो वह गर्म हो जाएगा। तो इस प्रकार हमारा सही उत्तर क्या है, यहां देखें, ए विलयन का तापक्रम बढ़ता है, बिल्कुल सही है, एक तो ए ऑप्शन सही है, दूसरा है डी नंबर का ऑप्शन लवण बनता है। तो ये दोनों ही ऑप्शन आप एक साथ भी लिख सकते हैं या अलग-अलग भी लिख सकते हैं, आपकी मार्किंग होगी। चलिए हम जाते हैं हमारे पंद्रहवें प्रश्न की ओर, यदि कोई अत्यधिक भोजन करने के कारण अम्लता से पीड़ित है तो आप कौन सा उपचार सुझाएंगे? ज़्यादा भोजन कर लिया, अपच हो गई, पेट में एसिडिटी बढ़ गई, खट्टी डकारें आ रही हैं, पेट में जलन हो रहा है, यानी अम्लता बढ़ गई है, तो आप उस व्यक्ति को क्या पीने के लिए देंगे? तो थोड़ा सा देख लें यहाँ पे, अपच अर्थात अत्यधिक भोजन की स्थिति में उदर, उदर यानी हमारा पेट, जठर, अमाशय अधिक मात्रा में अम्ल उत्पन्न करता है HCl, जिसके कारण उदर में दर्द एवं जलन का अनुभव होता है। इस दर्द से मुक्त होने के लिए magnesium hydroxide MgOH whole twice, जिसे हम मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहते हैं, जैसे दुर्बल क्षारक का उपयोग किया जाता है। तो ये हिंट हमें बता रही है कि अगर किसी को अपच हो गई है या पेट में अम्लता बढ़ गई है तो हमें उसे क्षारीय पेय पदार्थ पिलाने पड़ेंगे। तो या तो आपके पास दवाई हो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया तो वो पिला दो, और दवाई नहीं है तो फिर इनमें से क्या पिलाओगे? नींबू का रस नहीं, ये तो खट्टा होता है, ये तो और अम्लता बढ़ा देगा। सिरका नहीं, ये भी एक अम्ल है। नमक का विलयन नहीं, ये एक लवण है। सी नंबर का ऑप्शन है बेकिंग सोडा का विलयन। तो मैं आपको बताना चाहूंगा यहां पर कि जो बेकिंग सोडा है, खाने का सोडा, मीठा सोडा, ये भी एक लवण होता है नमक के जैसा ही, लेकिन क्या अंतर है? नमक एक उदासीन लवण है, जबकि बेकिंग सोडा एक क्षारीय लवण है, अर्थात ऐसा लवण जिसमें कुछ क्षारीय गुण भी होते हैं। इसलिए हम यहां पर देखिए ये N H C O three एक क्षारकीय लवण है, इसमें हल्के से क्षार के गुण हैं जो आसानी से पेट की अम्लता को उदासीन कर देंगे। साथ ही साथ हमने देखा है कि जब कहीं लेबोरेटरी में या किसी दुर्घटना के कारण अम्ल से आपका हाथ जल गया तो आप क्या करेंगे? कभी भी जब अम्ल से हाथ जल जाए तो आपको उस पर प्रबल क्षार मत डाल देना कि अम्ल को क्षार उदासीन कर देगा, नहीं, पहले आपको हाथ को वॉश करना पड़ेगा, उसके बाद वहां पर आप बेकिंग सोडा जो क्षारीय लवण है जिसमें क्षारकता का कुछ गुण है वो लगाना पड़ेगा, तो वो जो अम्ल है उदासीन हो जाएगा, आपकी जलन और जो हाथ को नुकसान हो रहा है वो कम पहुंचेगा। चलिए हम आगे बढ़ रहे हैं, हमारा सोलहवां प्रश्न हमारे सामने है। अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से कौन सी औषधि का उपयोग किया जाता है? तो यही वही हिंट है और आप अच्छे से जानते हैं, अपच का उपचार करना है तो हमें क्या पीना पड़ेगा? अम्ल को उदासीन करने वाला, और अम्ल को उदासीन करने वाला अर्थात प्रति अम्लनाशक, जिसे हम अंग्रेजी में एंटासिड भी कहते हैं। ये बेकिंग सोडा भी हो सकता है, ये कोई कोल्ड ड्रिंक भी हो सकता है, ये इनो हो सकता है, या मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। चलिए हमारा उत्तर हमें मिल गया। अब हम बढ़ते हैं हमारे सत्रहवें बहुविकल्प प्रश्न की ओर। ये प्रश्न है, कैल्शियम फास्फेट दांत के इनेमल में उपस्थित है, इसकी प्रकृति है। तो पहले मैं आपको बता दूं कि हमारे दांतों के ऊपर एक सफेद कठोर परत पाई जाती है जो दांतों की सुरक्षा रखती है। शरीर का सबसे कठोर भाग होता है ये, इसे हम एनेमल कहते हैं। इसमें कैल्शियम फास्फेट पाया जाता है। तो हमें बताना है कि दांत का एनेमल या उसमें मिलने वाला कैल्शियम फास्फेट कैसा होता है, क्षारीय होता है, अम्लीय होता है, उदासीन होता है, कैसा होता है? यह हिंट हमें बता देगी। दांतों की सफाई नहीं करने पर क्या होगा? मुंह में मिलने वाले बैक्टीरिया के द्वारा भोजन के कणों के सड़ने से अम्लों की उत्पत्ति होगी, जिससे मुंह का या मुंह में आ रही लार का पीएच 5.5 से कम चला जाएगा, यानी मुंह का पीएच कैसा हो जाएगा? अम्लीय हो जाएगा और इनेमल को नुकसान पहुंचेगा। तो इसलिए कहते हैं कि ब्रशिंग समय समय पर करना चाहिए। अगर आपके मुंह में भोजन के कण रह गए हैं और आप सो गए हैं तो मुंह में अम्ल बनने लगता है बैक्टीरिया के कारण, और उस अम्ल से हमारे दांतों का इनेमल खराब हो जाता है, दांतों का क्षरण होने लगता है। तो अम्ल से दांत का क्षरण हो रहा है, और अम्ल किससे क्रिया करते हैं? क्षार से क्रिया करते हैं। इसका मतलब है कि जो दांतों का इनेमल है और उसमें मिलने वाला जो कैल्शियम फास्फेट है वह एक क्षारीय या क्षारकीय पदार्थ है, तभी तो वो अम्ल से क्रिया करता है और दांतों को नुकसान पहुंचता है। चलिए अगला प्रश्न इसी से जुड़ा हुआ आ रहा है। दांत क्षय को रोकने के लिए हमको नियमित ब्रश करने की सलाह दी जाती है। सामान्यतः प्रयुक्त टूथपेस्ट अर्थात मंजन की प्रकृति होगी, यानी मंजन की प्रकृति कैसी होगी? तो वही हिंट आपके सामने आ रही है कि अगर मुंह में भोजन के कण रह गए हैं तो सूक्ष्म जीवाणुओं के द्वारा अम्ल बनता है और जिससे दांतों के इनेमल को नुकसान पहुंचता है। अगर आप दांतों को बचाना चाहते हैं तो आपको ऐसे टूथपेस्ट या मंजन से ब्रश करना पड़ेगा जो उस अम्ल को क्या कर दे, मुंह में बनने वाले अम्ल को उदासीन कर दे। तो अम्ल को उदासीन कौन करेगा? क्षार। इस प्रकार जो हम दंत मंजन प्रयोग करते हैं उनकी प्रकृति क्षारकीय होती है। आप टेस्ट भी लेके देखना, वो हल्के से कड़वे और कसेले होते हैं। अच्छा, यहीं पर बीच बीच में कुछ दूसरे प्रश्नों के भी उत्तर आपको मिल रहे हैं। जैसे एक प्रश्न आता है कि भोजन करने से पहले लार का पीएच क्या होता है और भोजन करने के बाद लार का पीएच क्या होता है। तो भोजन करने के पहले लार का पीएच क्षारीय होता है, सात से अधिक सात दशमलव आठ, और भोजन करने के बाद लार का पीएच कैसा हो जाता है? मुंह में अम्ल बनता है ना, उसके कारण लार का पीएच अम्लीय हो जाता है, सात से कम पांच दशमलव पांच। तो ऐसे कई चीजें आपको बीच बीच में अन्य भी कई प्रश्नों के उत्तर मिलते चले जाएंगे। चलिए हम बिना देरी किए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा उन्नीसवां वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, NaOH का 10 ml विलयन के 8 ml विलयन से, किसके 8 ml विलयन से, यहाँ HCl लिखना भूल गए, NaOH का 10 ml विलयन HCl के 8 ml विलयन से पूर्णतः उदासीन हो जाता है। यदि हम NaOH के उसी विलयन का 20 ml ले लें तो इसे उदासीन करने के लिए HCl के उसी विलयन की कितनी मात्रा की आवश्यकता होगी? बड़ा प्रश्न है, घबराने की जरूरत नहीं है, उसको सोचो, आपको उत्तर स्वयं मिल जाएगा। NaOH का पहले 10 ml विलयन था परखनली में 10 मिलीलीटर, उसको उदासीन करने के लिए हमें 8 ml HCl लगा। अब हमने NaOH का विलयन डबल कर दिया, दुगना कर दिया, 10 से 20 ml कर दिया, तो उसको उदासीन करने के लिए HCl का विलयन भी कितना लगेगा? स्वाभाविक है उसे भी दुगना डालना पड़ेगा, यानी 8 का दुगना 16 ml लगेगा। तो हमारा उत्तर आ गया। ये हिंट वही है कि अम्ल और क्षारकों का पता लगाने के लिए, सॉरी ये हिंट गलत आ गई है, आपको इसकी ओर ध्यान नहीं देना है, आप सीधे उत्तर पे जाएं। चूंकि NaOH की मात्रा डबल कर दी है 10 से 20, इसलिए उसको उदासीन करने वाले HCl की मात्रा भी हमें डबल करना पड़ेगी 8 ml से 16 ml, तब वह पूरे NaOH को उदासीन कर पाएगा। हमारा अगला प्रश्न है, धात्विक ऑक्साइड प्रायः होते हैं। धात्विक ऑक्साइड मीन्स धातुओं की ऑक्सीजन की से क्रिया करने पर बना ऑक्साइड, उसकी प्रकृति कैसी होती है? कुछ समझ में नहीं आ रहा, मत घबराइए, हिंट आपको सब समझा देगी। धातुएं ऑक्सीजन से क्रिया कर आयनिक प्रकृति के धात्विक ऑक्साइड बनाती हैं।
ठीक है, जो जल में घुलने पर जल के अणुओं से क्रिया कर हाइड्रोक्साइड आयन उत्पन्न करते हैं। इनका जलीय विलयन लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है। अब इस बात को मैं और सरलतम शब्दों में आपको समझाना चाहूँगा कि जब भी धातुएँ ऑक्सीजन से क्रिया करेंगी वो ऑक्सीजन से जुड़ जाएँगी और क्या बन जाएगा? धात्विक ऑक्साइड, उस धातु का ऑक्साइड बन जाएगा। अब इस धात्विक ऑक्साइड को अगर आप पानी में घोलेंगे तो पानी में घुलने पर उस विलयन में OH ऋण आयन उत्पन्न होंगे, यानी वो विलयन कैसा हो जाएगा? OH ऋण आयनों की उपस्थिति के कारण क्षारीय हो जाएगा। कैसे पता लगाओगे क्षारीय हुआ? अरे भाई उसमें लाल लिटमस पत्र डाल देना, नीला हो जाएगा। तो एक उत्तर तो आपको पता चल गया है, फिर भी मैं यहाँ पर एक और समीकरण से आपको समझाने का प्रयास करता हूं। मैग्नीशियम रिबन को जलाते हो ना ऑक्सीजन की उपस्थिति में, तो मैग्नीशियम रिबन ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलकर सफेद रंग का मैग्नीशियम ऑक्साइड एक चूरा बनाती है, सफेद रंग का पाउडर। उस सफेद रंग के पाउडर मैग्नीशियम ऑक्साइड को आप उठाएँ और पानी की परखनली में या बीकर में उसको डाल दें और हल्का सा घोल दें, तो मैग्नीशियम ऑक्साइड पानी से क्रिया करके मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बना देगा, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। चलिए बन गया। उसके बाद वो तुरंत फिर आयनित हो जाएगा, मिल्क ये जो है अस्थायी, अस्थायी यौगिक बनेगा, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड एक अस्थायी यौगिक बनेगा, यह तुरंत पानी में फिर अपने आयनों में टूट जाएगा, मैग्नीशियम दो धनायन और टू ओ एच ऋण आयन। तो इस ओ एच के कारण विलयन कैसा हो जाएगा? पानी वाला, वो विलयन क्षारीय हो जाएगा और लाल लिटमस पत्र को नीला कर देगा। तो कुल मिला के धातुओं के ऑक्साइडों जो होते हैं वो कैसी प्रकृति के होते हैं? क्षारीय प्रकृति के होते हैं, पानी में घुलकर क्षार बनाते हैं। चलिए हमारा अगला 21वें नंबर का प्रश्न भी हमारे सामने आ गया है। पीएच स्केल की परास है, वेरी सिंपल। पीएच स्केल तो समझ लो पहले पीएच स्केल होती क्या है, क्यों काम में ली जाती है। अच्छा है, थोड़ा एक्स्ट्रा ज्ञान मिलेगा। विलयन की अम्लता तथा क्षारकता को नापने के लिए पीएच स्केल या पैमाना होता है। पीएच स्केल में 0 से 14 तक कुल 15 बराबर खाने होते हैं, जिनमें बीच का खाना पीएच 7 उदासीन पीएच को दिखाता है और पीएच स्केल में 7 से कम पीएच मान वाले अम्लीय विलयनों, अम्लीय विलयन कहते हैं और 7 से अधिक पीएच मान क्षारीय विलयनों का होता है। चलिए कुछ समझ में नहीं आ रहा तो मैं इससे और अच्छी चीज़ आपके सामने लेकर आता हूं। यहाँ पर एक पीएच स्केल हमने आपको दिखा दी है, इसमें 0 से 14 तक कुल 15 खाने हैं, जिसमें से 7 नंबर का खाना हल्के हरे कलर का ये उदासीन पीएच को दिखाता है, ये पानी का पीएच है, पानी उदासीन होता है। और, और यहाँ पे देखिए 7 से कम पीएच अगर 0 की ओर चलें तो विलयन अम्लीय हो जाते हैं, 7 से अधिक यानी 14 की ओर चलें तो विलयन क्षारीय हो जाते हैं। तो पीएच स्केल की परास कितनी हो गई? 0 से 14। तो हमारा सी नंबर का ऑप्शन सही हो जाएगा। इसी के साथ साथ मैं आपको <clears throat> बताना चाहूंगा कि इसमें जो पीएच में जो पी लिखा हुआ है आगे, उसका मतलब क्या होता है। तो पी का मतलब होता है पुसांस। यह एक जर्मन शब्द है जिसे अंग्रेजी में पावर भी कहते हैं। तो पी फॉर पुसांस अर्थात पावर ऑफ हाइड्रोजन। अच्छा, हम केवल विलयनों में हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता ही क्यों नापते हैं? पीएच स्केल की परिभाषा है कि विलयन में हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता के ऋणात्मक लघुगुणक को हम पीएच पैमाना या पीएच मान कहते हैं। तो हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता ही इसमें नापी जाती है, इसलिए इसे पीएच कहा गया है। पी यानी पुसांस अर्थात पावर ऑफ हाइड्रोजन, अर्थात विलयन में हाइड्रोजन आयनों की ताकत। चलिए काफी हुआ, अगला चलते हैं हमारा बाईसवां प्रश्न। कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, इसका पीएच संभवतः क्या होगा?
लाल लिटमस को नीला कर रहा है। पहले भी हम देख चुके हैं, जो विलयन लाल को नीला कर दे वो क्षार होता है। अब इस पीएच स्केल में देखिए ऊपर की ओर क्षार किधर होते हैं, क्षार सात के बाद में चौदह तक पाए जाते हैं। तो आप देख लीजिए लाल को नीला कर रहा है यानी विलयन क्षारीय है, क्षारीय विलयनों का पीएच सात से अधिक होता है। तो यहाँ पर सात से अधिक पीएच कौन का दिखाई दे रहा है, डी नंबर के ऑप्शन का, तो उस विलयन का पीएच हो जाएगा दस। चलिए हम आगे बढ़ते हैं तुरंत तेईसवें नंबर प्रश्न की ओर। तेईसवें नंबर का प्रश्न है, अम्लीय वर्षा का पीएच मान होता है। अम्लीय वर्षा समझते हैं? नहीं समझते तो लीजिए समझ लीजिए। बारिश के साथ अम्लों का गिरना अम्लीय वर्षा कहलाता है। कैसे होती है अम्लीय वर्षा? वायुमंडल में मौजूद सल्फर तथा नाइट्रोजन के ऑक्साइड बारिश के जल के साथ क्रिया करके अम्ल बनाते हैं। सामान्यतः उद्योगों से, फैक्ट्रियों से जो धुआं निकलता है उसमें सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड होते हैं। जब पानी गिरता है, बारिश होती है, तो वायुमंडल के ऊपरी हिस्से में ये ऑक्साइड पानी से क्रिया करके अम्ल बना लेते हैं और वे अम्ल बारिश के साथ नीचे आते हैं, तो उस बारिश को हम अम्लीय वर्षा या एसिड रेन कहते हैं। आपको पता है ना, इस अम्लीय वर्षा से बहुत नुकसान होता है। इससे हमारे जल स्रोतों का पीएच कम हो जाता है और जैसे ही पानी जल स्रोत, कुएं, तालाब, नदियों का पीएच इस अम्लीय वर्षा के कारण सात से कम होता है, वो जलीय जीवन नष्ट हो जाता है, उसमें पौधे और जंतु मर जाते हैं क्योंकि सभी क्षारीय पीएच पर ही जिंदा रह सकते हैं। इसी के साथ साथ लोहे के बनी जो वस्तु हैं उन पर जंग लग जाती है। इसी के साथ साथ जो आपका ताजमहल है जो कि संगमरमर का बना हुआ है, मार्बल का बना हुआ है, वो भी अम्ल से क्रिया कर लेता है क्योंकि मार्बल एक प्रकार का धात्विक कार्बोनेट है और जब क्रिया कर लेता है तो वो पीला पड़ जाता है, ताजमहल पीला पड़ रहा है। तो ये काफ़ी नुकसान है, इससे हमारी फसलें भी, मिट्टी का पीएच कम हो जाता है, मिट्टी का पीएच बदल जाता है, फसलें नष्ट हो जाती हैं। तो अम्लीय वर्षा का पीएच मान कितना होगा? आप समझ गए हैं कि उसमें अम्ल है, अम्ल है और अम्लों का पीएच सात से कम होता है, तो अम्लीय वर्षा का पीएच भी सात से कम, तो ये तो सारे सात से कम है, है ना। तो कंफ्यूजन पैदा हो रहा है ना कि ये तो सभी सात से कम है, सही उत्तर क्या होगा? तो आप तो केवल इस पर गौर करें, ये दोनों ही सांद्र अम्ल हैं और सांद्र अम्ल या प्रबल अम्ल, प्रबल अम्लों का पीएच तीन से भी कम होता है। तो यहां पर सबसे कम पीएच उठा लो आप, सबसे कम पीएच है पांच दशमलव छह से भी कम। तो अम्लीय वर्षा में प्रबल अम्ल होते हैं, क्योंकि प्रबल अम्ल होते हैं इसलिए उनका पीएच सात से कम या बोल दीजिए तीन से भी कम होगा। तो इस प्रकार सबसे कम पीएच होता है अम्लीय वर्षा का पांच दशमलव छह से भी कम। चलिए अगला प्रश्न हमारे सामने, पाचन के समय अमाशयी पाचक रसों का पीएच मान क्या है? भोजन के पचाने के समय हमारे आमाशय में पाचक रस निकलते हैं, उसका पीएच बताना है हमें। तो पाचन के समय स्रावित अमाशयी पाचक रस अर्थात जठर रस में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एचसीएल होता है, जो एक प्रबल अम्ल है, जो उदर को हानि पहुंचाए बिना भोजन के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, लेकिन इसकी अत्यधिक मात्रा से अपच की स्थिति बनती है। तो जब कभी भी आपको डकार आती है आपको खटास का अनुभव होता है, इसका मतलब है कि हमारे अमाशयी पाचक रसों में अम्ल निकल रहे हैं और उनका पीएच, अम्लों का पीएच सात से कम होता है। उत्तर मिल गया हमें सात से कम। चलिए अगला प्रश्न हमारे सामने, प्रश्न नंबर 25, सोडियम कार्बोनेट एक क्षारकीय लवण है क्योंकि यह निम्न का लवण है। अब हमें बताना है कि सोडियम कार्बोनेट एक क्षारकीय लवण है क्यों, उसका कारण बताना है, वो किन चीज़ों से मिलकर बना है कि उसकी प्रकृति क्षारकीय लवण वाली है। तो एक हिंट यहाँ पे दी गई है, मैं आपको बताना चाहूंगा। लवण तीन प्रकार के होते हैं, उदासीन, क्षारीय और अम्लीय। उदासीन लवण जो प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार के मिलने से बनते हैं, जैसे नमक, ये समीकरण दिखा रही है। दूसरा है अम्लीय लवण। अम्लीय लवण अर्थात लवण तो है लेकिन उसमें अम्लता का गुण मौजूद है, थोड़ा सा वो अम्लीय भी है। तो लवण अम्लीय कब बनेगा? जब वो प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षार से बनता है तो उसे अम्लीय लवण कहते हैं, क्योंकि वो प्रबल अम्ल से बना है तो उसमें अम्लता का गुण होता है, जैसे सी यू एस ओ फोर, समीकरण भी यहाँ पर दिखा रही है। हम बात करते हैं क्षारकीय लवण की। क्षारकीय लवण जो दुर्बल अम्ल और प्रबल क्षारक से बनते हैं। अम्ल दुर्बल है और क्षार प्रबल है, यानी क्षार की ताकत ज्यादा है, इसलिए उस लवण में क्षारकीय गुण पाया जाता है। और उसका उदाहरण है धावन soda N A two C O three, खाने का soda N A H C O three. और यहाँ पर देखो समीकरण आप देखिए N A two C O three की, सोडियम कार्बोनेट की, जो प्रश्न में हमसे पूछा गया धावन सोडा। देखिए H two C O three ये है दुर्बल अम्ल, ठीक है, जिसे है ना, और एन ए ओ एच ये प्रबल क्षार है। तो दुर्बल अम्ल और प्रबल क्षार से मिलकर ये बना हुआ है, इसलिए इसकी प्रकृति कैसी है, क्षार की है। तो सोडियम कार्बोनेट एक लवण है, लेकिन ये दुर्बल अम्ल और <clears throat> प्रबल क्षार से मिलकर बना है, चूंकि क्षार प्रबल है इसलिए इसकी प्रकृति क्षारीय होती है। चलिए छब्बीसवें नंबर का प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन अम्लीय सांद्रता का सही बढ़ता क्रम देता है? हमें यहां बताना है कि किस और या किस ऑप्शन में अम्लों की सांद्रता सही तरीके से बढ़ रही है। कैसे पता चलेगा? हिंट पहले समझाएगी आपको। अम्लों की सांद्रता का पता पीएच मान से लगाया जाता है, बिल्कुल सही। पीएच मान सात से जीरो की ओर जाने पर अम्लीय सांद्रता बढ़ती है, क्योंकि पीएच स्केल में जब हम सात से जीरो की ओर चलते हैं, चलिए मैं थोड़ा सा आपको समझाने का प्रयास करता हूं। ये मान लीजिए पीएच स्केल है हमारी, ये जीरो ये चौदह है ना, इधर तो क्षार होते हैं, इधर अम्ल होते हैं। जब हम सात से जीरो की ओर चलते हैं तो उस विलयन में हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता बढ़ती जाती है और धीरे धीरे विलयन कैसे होते जाते हैं, प्रबल होते जाते हैं, प्रबल अम्लीय। सात पे उदासीन, सात से तीन तक जाओगे तो ये दुर्बल अम्ल कहलाएंगे और तीन से जीरो की ओर जाओगे तो फिर प्रबल अम्ल कहलाएंगे। तो सात से जीरो की ओर चलने पर हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता बढ़ने के साथ साथ अम्लों की प्रबलता भी बढ़ती जाती है। पहले आते हैं दुर्बल अम्ल, फिर आते हैं प्रबल अम्ल। अब आपका उत्तर आप निकाल सकते हो। देखिए सबसे पहले सात आना चाहिए, तो सात का उत्तर हो गया आपका जल आना चाहिए। ये दो ऑप्शन हमें सही लग रहे हैं। जल के बाद क्या आना चाहिए, फिर जीरो की ओर चलेंगे तो फिर दुर्बल अम्ल आने चाहिए, तो यहां पर एसिडिक अम्ल दुर्बल अम्ल होता है, और फिर और जीरो की ओर बढ़ेंगे तो प्रबल अम्ल आएगा, तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल प्रबल अम्ल होता है। तो पहले जल उदासीन, फिर एसिटिक अम्ल दुर्बल अम्ल, फिर एच सी एल प्रबल अम्ल। तो हमारा सही उत्तर हो गया ए। ठीक है, ये अम्लों की सांद्रता का बढ़ता क्रम है। अम्लों की सांद्रता यानी हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता का बढ़ता हुआ क्रम। चलिए सत्ताईसवें नंबर का प्रश्न हमारे सामने आ रहा है। बेकिंग पाउडर बनाने में प्रयुक्त अवयवों में से एक अवयव sodium hydrogen carbonate, baking soda, खाने का सोडा, मीठा सोडा है, तो दूसरा अवयव होगा।
चलिए अब ये देखो बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडे में क्या डिफरेंस है। बेकिंग पाउडर का उपयोग खाद्य पदार्थों को मुलायम एवं स्पंजी बनाने में किया जाता है। इसका निर्माण बेकिंग सोडा, जो खाने का सोडा है, मीठा सोडा, में मंद खाद्य अम्ल मिलाकर यानी दुर्बल अम्ल मिलाकर किया जाता है। इसके उपयोग से खाद्य पदार्थ स्वाद में कड़वे नहीं होते। चलिए थोड़ी सी एक्स्ट्रा बात मैं आपको बताना चाहूंगा यहां, जो हमारा बेकिंग सोडा है, अगर इसको हम गर्म करें, बेकिंग सोडा मीठा सोडा जो सफेद रंग के क्रिस्टलीय दानेदार पाउडर के रूप में बाजार में आता है, अगर हम बेकिंग सोडा यानी मीठे सोडे को गर्म करेंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड और पानी बनेगा जो आपके भोजन को नरम और स्पंजी बना देगा, लेकिन इसी के साथ साथ N A two C O three यानी धावन सोडा बन जाएगा, जिसके कारण आपका खाद्य पदार्थ कड़वा हो जाएगा। तो खाद्य पदार्थ कड़वा ना हो इसलिए बेकिंग सोडे से बनाया गया है बेकिंग पाउडर। अगर बेकिंग सोडे में हल्का सा कोई दुर्बल अम्ल मिला दें तो वो बेकिंग पाउडर में बदल जाएगा। फिर बेकिंग पाउडर को अगर आप गर्म करेंगे, आप केक में इस्तेमाल करें, इडली में इस्तेमाल करें, बाटी खमन किसी में भी इस्तेमाल करें, जब उसको गर्म करेंगे बेकिंग पाउडर को तो लवण बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड और पानी भी बनेंगे, लेकिन धावन सोडा नहीं बनेगा, बल्कि क्या बनेगा, लवण बनेगा, जिसके कारण आपका खाद्य पदार्थ कड़वा नहीं होगा। इसलिए केक बनाने के लिए बेकिंग सोडे की जगह बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल किया जाता है। तो कैसे घर पे बना सकते हो आप बेकिंग पाउडर? बेकिंग सोडे में एक दुर्बल अम्ल मिला दीजिए, तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तो मिलाएंगे नहीं, प्रबल अम्ल है। सल्फ्यूरिक अम्ल भी नहीं मिलाएंगे, वो भी प्रबल अम्ल है। अब ये दुर्बल अम्ल बीच में दे रखे हैं, टार्टरिक और एसिटिक अम्ल। एसिटिक एसिड यानी सिरका, लेकिन ये सामान्य तापमान पर तरल अवस्था में होता है, जबकि टार्टरिक अम्ल जो है, टार्टरिक एसिड, ये सामान्य ताप पर क्रिस्टल या ठोस रूप में होता है, इसलिए हम यहाँ पर टार्टरिक एसिड का इस्तेमाल करते हैं। चलिए हमारा अगला प्रश्न है, कठोर जल को मृदु करने के लिए किस सोडियम यौगिक का उपयोग किया जाता है? कठोर जल समझते हैं ना, वो जल जो झाग नहीं देता, जिसमें कैल्शियम मैग्नीशियम के सल्फेट लवणों की अधिकता होती है। तो अगर हम उसे मृदु करना है तो हम इन चारों यौगिक में से किसका इस्तेमाल करेंगे? समझिए, धावन सोडा, कपड़े धोने का सोडा, सोडियम कार्बोनेट, कठोर जल में घुलनशील होता है। यह कठोर जल से क्रिया कर कैल्शियम और मैग्नीशियम के सल्फेट लवण, जिनके कारण जल की कठोरता है, उनको अवक्षेपित कर देता है। अवक्षेपित करना यानी उन्हें वो, अ, सफेद रंग के अघुलनशील अविलेय ठोस पदार्थ में बदल देता है। फिर उन्हें छान कर आप अलग कर सकते हैं और कठोर जल मृदु हो जाएगा। तो धावन सोडा यानी कपड़े धोने का सोडा जो घरों में मिल रहा है वो पानी में घुल जाता है। पानी में घुलकर, अ, जो पानी की कठोरता पैदा करने वाले लवण हैं उनको अवक्षेपित कर देता है। उन्हें आप छान लीजिए, कठोर जल मीठे जल में बदल जाएगा। तो कठोर जल को मृदु करने के लिए हम धावन सोडा अर्थात सोडियम कार्बोनेट NaHCO3 का इस्तेमाल करते हैं। उत्तर हमें मिल गया। अगला हमारा उनतीसवें नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सा लवण क्रिस्टलन जलयुक्त नहीं है? अब पहले तो ये देखें कि क्रिस्टलन जल क्या होता है और क्रिस्टलन जलयुक्त यौगिक कौन-कौन से हैं, उनको क्या कहते हैं। ध्यान दीजिए, लवण के एक सूत्र इकाई में जल के निश्चित अणुओं की संख्या को क्रिस्टलन जल कहते हैं।
अर्थात किसी अगर लवण के साथ पानी के कुछ अणु ठोस रूप में बंधे हुए हैं तो पानी के उन अणुओं को हम क्रिस्टलन जल कहते हैं। यह लवण के क्रिस्टल के अंदर बंधे जल के अणुओं की संख्या है। क्रिस्टल को सामान्यतः ऐसे यौगिकों को हम जलयोजित यौगिक कहते हैं जिनमें पानी के कुछ अणु ठोस क्रिस्टल रूप में बंधे हुए रहते हैं। जब इन यौगिकों को गर्म किया जाता है तो क्रिस्टलन जल हट जाता है। इस क्रिया को हम उत्फुलन कहते हैं। तो हमें बताना है कि इनमें से किसमें क्रिस्टलन जल नहीं है। तो पहले हमें इनके सूत्र देखना पड़ेंगे, उससे पता चलेगा। चलिए सूत्र देखते हैं हम इनके। नीला थोथा कॉपर सल्फेट, इसमें पाँच अणु पानी के बंधे हुए हैं। याद रखना ये पानी के जो अणु हैं यहाँ ठोस क्रिस्टल रूप में बंधे हुए रहते हैं। चलिए उसके बाद आगे आ जाइए, धावन सोडा है सी नंबर पे N A two C O three, इसमें दस अणु पानी के बंधे हुए हैं, इसलिए धावन सोडे को हम बुलाते हैं सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट। डेका है ना दस अणु पानी के। Gypsum C S O four into two H two O, तो ए सी और डी में पानी के कुछ अणु लवणों के इकाई सूत्र के साथ बंधे हुए हैं, तो ये जो तीन तो हो गए हमारे जलयोजित लवण और एक में पानी के अणु नहीं है। तो कौन सा लवण क्रिस्टलन जलयुक्त नहीं है या कौन सा लवण जलयोजित यौगिक नहीं है, तो वो आ जाएगा खाने का सोडा। चलिए हमारा तीसरा प्रश्न है, जिप्सम को प्लास्टर ऑफ पेरिस में बदलने के लिए कितने तापमान पर गर्म करना पड़ता है? जिप्सम, जिप्सम का सूत्र आपको पता है, यहाँ एक समीकरण हम आपको दे देते हैं। जिप्सम का सूत्र है C S O four into two H two. ये एक जलयोजित यौगिक है और इसमें पानी के दो अणु बंधे हुए हैं। अब हमें इसे कितने डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करेंगे प्लास्टर ऑफ पेरिस बदल जाए, तो इसे तीन सौ तिहत्तर केल्विन, या इसको हम केल्विन को डिग्री सेंटीग्रेड में बदलेंगे तो 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करना पड़ेगा, तो यह बदल जाएगा प्लास्टर ऑफ पेरिस में। अच्छा, इसे ज्यादा गर्म करेंगे तो क्या होगा? अगर आप जिप्सम को, जिप्सम को इस तापमान से अधिक तापमान पर गर्म करेंगे तो क्या होगा? ये हमने पढ़ा है कि जब भी जलयोजित यौगिकों को गर्म किया जाता है तो उनका क्रिस्टलन जल हट जाता है, जिसे हम उत्फुलन कहते हैं। तो इसके जो दो अणु पानी के हैं ये सारे के सारे अलग हो जाएंगे और क्या बचेगा? केवल, केवल सी एस ओ फोर बचेगा, जिसे हम राख कहेंगे। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस नहीं बनेगा। तो इस प्रकार अगर प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाना है तो बहुत नियंत्रित ताप पर गर्म करना पड़ता है, हमें 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करना पड़ता है। ऐसा करने से केवल डेढ़ अणु पानी का ही बाहर हो पाता है, आधा अणु पानी का सी एस ओ फोर के साथ रह जाता है, जिसे हम प्लास्टर ऑफ पेरिस कहते हैं। तो हमारा उत्तर हमें मिल गया। चलिए अगला प्रश्न हमारा इकतीस नंबर का हमसे कह रहा है, पूछ रहा है। अच्छा लीजिए भाई, सही जोड़ियां आ गई, वस्तुनिष्ठ प्रश्न खत्म हुए, हम आ जाते हैं सही जोड़ियों पे। ये भी परीक्षाओं में आती हैं, कम से कम पाँच नंबर की। चलिए यहाँ पर स्तंभ आ में कुछ पदार्थों के नाम लिखे हुए हैं, जैसे लैक्टिक अम्ल, एसिटिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल। अच्छा, अम्लों के नाम लिखे हुए हैं। हमें बताना है कि यह अम्ल स्तंभ बा में दिए गए किस खाद्य पदार्थ में मिलता है। अर्थात यह अम्ल जो दिए गए हैं, ये जो अम्ल हैं, ये इनमें से किस पदार्थ में मिलते हैं, इसकी हमें सही जोड़ी बनाना है। चलिए इसके लिए हम थोड़ी सी हिंट देख लें तो हमें बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा। <clears throat> दूध के किण्वन से बने पदार्थों में लैक्टिक अम्ल होता है, यानी दूध से कोई भी पदार्थ बनेगा तो उसमें क्या होगा? लैक्टिक अम्ल। तो दूध, लैक्टिक अम्ल किसमें मिलेगा? तो दूध से बना पदार्थ कौन सा है इसमें? दही है। यस, तो हमारा ए लैक्टिक अम्ल का आंसर हो जाएगा दही। चलिए आगे बढ़ते हैं। खाद्य पदार्थ जो हम घरों में बनाते हैं जैसे अचार और मुरब्बा को खटास देने वाले पदार्थों में एसिटिक अम्ल होता है। तो आप अचार बनाते वक्त अचार में क्या डालते हैं उसको खटास देने के लिए, उसको खराब होने से बचाने के लिए? सिरका। तो सिरके में एसिटिक अम्ल होता है। तो चलिए एसिटिक अम्ल का उत्तर भी हमारा मिल गया, सिरका। आगे बढ़ते हैं। साइट्रस कुल के पौधों में साइट्रिक अम्ल होता है। साइट्रस कुल के पौधे समझते हैं ना, साइट्रस यानी खट्टे स्वाद वाले या खट्टे फल वाले जो पौधे हैं उन्हें साइट्रस फल कहते हैं। तो इसमें नींबू, संतरा, आंवला, मौसम्बी ये आ जाती हैं, उसमें साइट्रिक अम्ल होता है। तो देखिए साइट्रिक अम्ल किसमें हो जाएगा, यहाँ पर कौन सा खट्टा फल है? नींबू। तो नींबू साइट्रस कुल का है, तो इसमें साइट्रिक अम्ल होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ऑक्सैलिक अम्ल, ये आप याद रखना, एक, एक चीज याद रखना पड़ेगी, ऑक्सैलिक अम्ल टमाटर में पाया जाता है, या पांच ऑप्शन मिल जाएंगे, सही मिला दोगे तो छठा अपने आप सही मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मेथनोइक अम्ल, जिसे हम फॉर्मिक अम्ल भी कहते हैं, कीट वर्ग के प्राणियों के डंक में होता है। कीट वर्ग यानी मधुमक्खी, चींटी और यहाँ तक कि नेटल के पौधे की पत्तियों पर भी छोटे छोटे कांटे पाए जाते हैं, उनमें भी यह अम्ल होता है। अगर हम इनके संपर्क में आ जाएं तो बहुत जलन, खुजली और स्वेलिंग आ जाती है, इन्फ्लेमेशन हो जाता है। तो मेथनोइक अम्ल किसमें मिलेगा? चींटी और नेटल के डंक में। अब हमारा आखिरी आंसर बच गया है टार्टरिक अम्ल। टार्टरिक अम्ल सफेद क्रिस्टलीय अम्ल है जो फलों में पाया जाता है, जिसे हम बेकिंग सोडे में मिलाते हैं बेकिंग पाउडर बनाने के लिए, तो टार्टरिक अम्ल मिलता है इमली में। चलिए आगे देखते हैं, कुछ और आ रहा है कि हमारे सामने। जी हाँ, हमारे सामने एक और सही जोड़ी आ रही है। यहाँ स्तंभ अ में हमारे यौगिकों के नाम दे रखे हैं, पदार्थों के नाम हैं, ब्लीचिंग पाउडर, खाने का सोडा, धावन सोडा, बिल्कुल ये सारे पदार्थ हैं, और हमें इधर इनके उपयोग दे रखे हैं। तो एक और स्तंभ आ में घर में काम आने वाले दैनिक जीवन के उपयोगी पदार्थ हैं और यहाँ पर उनके उपयोग हैं, इन्हें हमें एक दूसरे से मिलाना है। चलिए हिंट समझेंगे। ब्लीचिंग पाउडर रंगीन पदार्थों को रंगहीन बनाने में काम आता है। ब्लीचिंग पाउडर या विरंजक चूर्ण, ये इसको जब पानी में घोला जाता है तो ये नवजात ऑक्सीजन पैदा करता है। वह बनने वाली नवजात ऑक्सीजन किसी भी पदार्थ के रंग को उड़ा देती है, यानी रंगीन पदार्थों को रंगहीन कर देती है। तो उस क्रिया को विरंजन कहते हैं। रंग उड़ने की क्रिया को क्या कहते हैं? विरंजन। तो ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग क्या हो जाएगा? विरंजन हेतु उपयोग किया जाता है। आगे पढ़ें। खाने का सोडा, खाने का सोडा पेट की अम्लता को उदासीन करने वाले पेय पदार्थों में होता है। खाने का सोडा या मीठा सोडा, ये पेट की अम्लता को उदासीन करने के काम में आता है। तो ये आ, क्या कहलाएगा? पेट की अम्लता को उदासीन करने वाले पदार्थों को अपन प्रति अम्ल कहते हैं, एंटासिड कहते हैं। तो खाने के सोडे में आ जाएगा प्रति अम्ल। आगे बढ़ते हैं, धावन सोडे के लिए पढ़ते हैं हिंट। देखिए हिंट में देखिए, धावन सोडे का उपयोग कई पदार्थों के निर्माण में उद्योगों में किया जाता है। बड़े बड़े उद्योगों में, कागज उद्योग, कपड़ा उद्योग, वहां पर धावन सोडे का इस्तेमाल होता है। तो हमारा उत्तर आप ढूंढिए क्या आना चाहिए, यस, कांच के निर्माण में। चलिए आगे बढ़ते हैं। सोडियम क्लोराइड के बारे में क्या कह रखा है? सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन में से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर क्लोर क्षार अभिक्रिया होती है। किताबों में देखिएगा पूछा भी जाता है क्लोर क्षार अभिक्रिया क्या है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा, जब NaCl अर्थात नमक के विलयन को हम पानी में घोल लें, नमक का पानी में विलयन बना लें और उसमें विद्युत धारा प्रवाहित करें, तो मालूम है क्या क्या पैदा होगा? एक तो हाइड्रोजन गैस पैदा होगी, दूसरी क्लोरीन गैस पैदा होगी और एक क्षार बनेगा NaOH।
चूंकि नमक के जलीय विलयन में से विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो NaOH क्षार बनता है और क्लोरीन गैस बनती है जो क्लोरो कहला रही है, इसलिए इसका नाम पड़ गया है क्लोर क्षार अभिक्रिया। तो उत्तर समझ में आ गया आपको। आप किससे मिलाएंगे सोडियम क्लोराइड को? हाइड्रोजन और क्लोरीन बनाने में, क्लोर क्षार प्रक्रिया द्वारा। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्लास्टर ऑफ पेरिस सूखने के बाद कठोर हो जाता है, सूखने के बाद कठोर हो जाता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस को जब पानी में घोला जाता है ना तो ये ऑलरेडी जिप्सम में बदल जाता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस सफेद पाउडर के रूप में थैलियों में आता है, उसे पानी में घोल लो, पानी को ग्रहण करके वो पुनः gypsum C S O four into two H two O, डेढ़ की बजाय दो अणु पानी के वापस आ जाते हैं, तो वो जिप्सम में बदल जाता है और कठोर हो जाता है, फूल कर कठोर हो जाता है, इसलिए इसका इस्तेमाल बहुत सारी चीज़ों में होता है। पर यहाँ क्या आएगा? टूटी हड्डियों को जोड़ने में कठोर हो जाएगा, फिर टूटी हड्डी हिलेगी नहीं, हिलेगी नहीं तो अपने आप जुड़ जाएगी। चलिए आगे है, बुझा हुआ चूना सूखने पर सफेद चमकीले सी ए सी ओ थ्री में बदल जाता है। चूना घर में आप लाते हैं चूना पोतने के लिए, तो आपने चूने को पानी में घोल लिया तो चूने का जलीय विलयन तैयार हो गया। इसको आप दीवारों पर पोत देते हैं। दीवारों पर पोतने के बाद वह चूना, बुझा हुआ चूना C A O H whole twice वायुमंडल की कार्बन डाइऑक्साइड से क्रिया कर लेता है और हाइड्रोजन गैस निकलती है और सी ए सी ओ थ्री बन जाता है। सी ए सी ओ थ्री यानी चूना पत्थर, इसलिए तो दीवार पर वो चमकीली सफेद पपड़ी तैयार हो जाती है, दीवारें चमकने लगती हैं। तो इस प्रकार बुझा हुआ चूना पोतने के बाद सफेद चमकीले सी ए सी ओ थ्री में बदल जाता है कार्बन डाइऑक्साइड से क्रिया करके, इसलिए हम इसका उपयोग काय में करते हैं, पुताई में करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारी अगली तीसरी शायद अंतिम जोड़ी है, और अंतिम जोड़ी में एक तरफ लिखे हुए हैं रासायनिक यौगिक और दूसरी तरफ लिखे हैं उनके रासायनिक सूत्र। हमें उन यौगिकों को उनके सूत्र से मिलाना है। वेरी सिंपल, नहीं आता आप ये हिंट को समझ लें। हिंट आपको क्यों दी जा रही है? <clears throat> देखो रटना कठिन है, लेकिन अगर आपको कोई हिंट दे दी जाए तो आप आसानी से उसको याद रख सकते हैं। जैसे ब्लीचिंग पाउडर का मुझे नहीं पता इसमें से कौन सा सूत्र है ब्लीचिंग पाउडर का, एक नंबर का। अब मैं यहां पर हिंट अगर मेरे दिमाग में हमेशा बना के रखूं कि ब्लीचिंग पाउडर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यानी बुझा हुआ चीना सी ए ओ एच होल और क्लोरीन गैस द्वारा बनता है, तो मैं सूत्र निकाल सकता हूं। सी ए ओ एच होल और क्लोरीन ये दोनों मिलकर बनाएंगे ब्लीचिंग पाउडर। तो देख लो ऐसा यौगिक जिसमें सी ए भी हो और सी एल भी हो, तो सी ए और सी एल किसमें मिल रहा है? यस, बी नंबर में। तो ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र हो जाएगा C A O C L two. अच्छा आगे बढ़ते हैं, ऐसी हिंट है, खाने के सोडे का सूत्र हमें नहीं पता, देखते हैं हिंट क्या कह रही है। बेकिंग सोडा को गर्म करके धावन सोडा प्राप्त किया जाता है। मैंने बताया था कि बेकिंग सोडा को अगर गर्म कर दोगे तो धावन सोडा बन जाता है, उससे खाद्य पदार्थ कड़वे हो जाते हैं, इसलिए बेकिंग सोडा का इस्तेमाल ना करते, बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल करते हैं खाने में। तो बेकिंग सोडा गर्म करने पर धावन सोडे में बदल जाता है। तो बेकिंग सोडा आपको समझ में आ जाएगा, बेकिंग सोडा हो गया N A H C O three और इसको गर्म करेंगे तो ये धावन सोडे में बदल जाएगा N A two C O three. तो इस प्रकार दोनों को आप याद रख सकते हैं। चलिए जिप्सम का सूत्र देखें। जिप्सम के बारे में कहा गया है कि यह एक जलयोजित लवण है। जलयोजित लवण यानी उसमें पानी के कुछ अणु बंधे होंगे। जिप्सम एक जलयोजित खनिज है जिसमें दो अणु क्रिस्टलन जल के होते हैं। तो जिप्सम में दो अणु होते हैं क्रिस्टलन जल के, तो C S O four into ten H two O. इसी प्रकार ऊपर वाला धावन सोडे में दस अणु होते हैं क्रिस्टलन जल के, तो आप उस दस अणुओं से पता कर लेंगे धावन सोडे का सूत्र। चलिए आगे बढ़ेंगे, प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस जिप्सम को तीन सौ तिहत्तर या सौ डिग्री गर्म करके बनाया जाता है।
गर्म करके क्या होता है, डेढ़ अणु पानी का उड़ जाता है, आधा अणु बचा रह जाता है। जिप्सम से ही बनता है तो जिप्सम का ही सूत्र इसमें आ जाएगा। बुझा हुआ चूना, बुझा हुआ चूना बिना बुझे चूने को पानी में घोल के बनाया जाता है, जिसका सूत्र सी ओ एच होल होता है। तो इस प्रकार ये महत्वपूर्ण जोड़ियां थीं जो परीक्षाओं में आती हैं। तो मित्रों, आपने पचास मिनट के, सॉरी पचास मिनट नहीं, करीबन चालीस मिनट में आपने पचास वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को समझा। तो बहुत कम समय में आपके बहुत सारे प्रश्नों की तैयारी हो गई और साथ ही साथ आपने उत्तरों को समझा है, रटा नहीं है हिंट के माध्यम से। तो उन हिंटों को जब आप पढ़ेंगे तो आप पाएंगे कि आपके पूरे अध्याय, अध्याय दो का पूरा रिवीजन हो गया है। आपसे कोई भी प्रश्न पूछा जाए आप उसका उत्तर आसानी से दे सकते हैं। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको लगता है कि वीडियो शिक्षास्प्रद है और अन्य बच्चों के लिए भी आवश्यक है तो इन्हें अन्य विद्यार्थियों को, अपने मित्रों को अवश्य शेयर करें। हाँ, मैं एक बात और आपको यहाँ बताना चाहूँगा कि जब आप ये वीडियो देख लें तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहाँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दी गई है नीले रंग की, उसको आप जब टच करेंगे तो एक ऑनलाइन प्रश्न मंच, ऑनलाइन क्विज शुरू हो जाएगा, जिसमें इन्हीं पचास वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को पूछा गया है। आप उस ऑनलाइन प्रश्न में शामिल हों, उन पचास प्रश्नों के उत्तर दें और फिर अपना मूल्यांकन देखें कि आपको कितने अंक आए हैं। ये टेस्ट आप बार-बार दे सकते हैं जब तक कि आपको 50 आउट ऑफ 50 नहीं मिल जाती। तो वीडियो देखें, फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उसके माध्यम से प्रश्न मंच में भाग लें, अपना मूल्यांकन देखें। तो आपके तीनों काम हो गए, चीज़ों को समझा, टेस्ट दिया, नंबर मिले। ये काम तब तक करते रहें जब तक कि 50 आउट ऑफ 50 नहीं मिल जाते। दोस्तों मैं विदा लेता हूं, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।